घर में दो भाई होंगे तो बर्तन तो खुड़केंगे ही। परिवार के आपसी झगड़ों के बाद जब बड़ों की पंचायत बैठती है तो अक्सर ये कहावत सुनने को मिल जाती है और फिर नरम गरम करके मामला निपटा लिया जाता है। लेकिन HARYANA CONGRESS के संदर्भ में ये सब लागू नहीं होता। नमस्कार, मेरा नाम है राहुल यादव और आप देखना शुरू कर चुके हैं हरियाणा तक। गुटबाजी, खेमेबाजी या धड़ेबंदी, ये शब्द वैसे तो किसी भी राजनीतिक दल के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं, लेकिन जब बात HARYANA CONGRESS की आती है तो उनकी गुटबाजी के आगे ये शब्द भी बोने नजर आते हैं। अब प्रदेश कांग्रेस प्रभारी DEEPAK BABARIA द्वारा जारी किए गए इस लिखित बयान को ही देख लीजिए, जिसके दूसरे पैराग्राफ में हर घर कांग्रेस अभियान को सफल बनाने के लिए प्रदेश के तमाम कार्यकर्ताओं से आह्वान किया गया है, लेकिन तीसरे पैराग्राफ में असली खेल शुरू हो जाता है, जिसमें लिखा गया है कि इसके अलावा, यानी हर घर कांग्रेस अभियान के अलावा अन्य किसी कार्यक्रम से स्वयं को दूर रखे ताकि आम लोगों, कार्यकर्ताओं और मीडिया के बीच किसी भी तरह से भ्रम व असहज की स्थिति उत्पन्न न हो। पार्टी लाइन से अलग हटकर और नेतृत्व की अवज्ञा करके किया गया कोई भी कार्य अस्वीकार्य होगा, क्योंकि ऐसा कोई भी कृत्य न सिर्फ कांग्रेस पार्टी के विरोधियों को ताकत व ऊर्जा प्रदान करता है, बल्कि आपको निजी तौर पर भी जाने अनजाने में पार्टी अनुशासन तोड़ने में निमित्त बना देता है। हम सभी भलीभांति जानते हैं कि किसी प्रकार की अनुशासनहीनता का नुकसान अंततः हम सभी को उठाना पड़ता है। उधर कांग्रेस महासचिव KUMARI SELJA, रणदीप सिंह सुरजेवाला और वरिष्ठ कांग्रेस नेत्री KIRAN CHOUDHARY आज हिसार से अपनी कांग्रेस संदेश यात्रा की शुरुआत कर रहे हैं, लेकिन उनकी इस यात्रा के शुरू होने से ठीक एक रात पहले ही प्रदेश प्रभारी की ओर से इस तरह का लिखित बयान जारी करना यह दिखाने के लिए काफी है कि प्रदेश कांग्रेस में गुटबाजी किस कदर हावी है। अब तक तो प्रदेश अध्यक्ष उदयभान को ही BHUPINDER HOODA का आदमी माना जाता था, लेकिन अब तो प्रभारी भी उनकी साइड से बैटिंग करने लगे हैं और कार्यकर्ताओं को हर घर कांग्रेस अभियान के अलावा किसी भी अन्य कार्यक्रम में शामिल होने पर अनुशासनहीनता का डर दिखा रहे हैं। हालांकि प्रभारी DEEPAK BABARIA का यूं लिखित बयान जारी करना कोई मामूली बात नहीं है, क्योंकि जिस KUMARI SELJA और RANDEEP SURJEWALA की यात्रा को इस बयान के बहाने टारगेट किया गया है, वो भी कांग्रेस में उसी महासचिव के ओहदे पर बैठे हैं जिस पर आज बाबरिया बैठे हैं। ऐसे में अब देखने वाली बात यह होगी कि बाबरिया के इस बयान का SRK गुट क्या जवाब देगा और साथ ही कांग्रेस के कार्यकर्ता अपने प्रभारी की सुनेंगे या इन तीनों नेताओं की यात्रा में कंधे से कंधा मिलाकर इनके साथ चलेंगे। आपका कांग्रेस में शुरू हुए इस अंदरूनी तूफान पर क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्रदेश की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए हरियाणा तक। शुक्रिया।